कक्षा बारहवीं में एसपी में हम पांचवा मुद्दा देखेंगे आज। चार तक हो गया था पांचवा मुद्दा। सदस्य संख्या में कमी। तो सदस्य कम संख्या की कमी में मतलब ये कि सार्वजनिक कंपनी में सदस्यों की संख्या सात से कम और निजी कंपनी में दो से कम हो तो कंपनी को दिवाला में ले जाया जा सकता है। अब एक मार्क का एमसीक्यू आपको पूछ सकते हैं, सार्वजनिक में सदस्यों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? सात, और निजी कंपनी में कम से कम दो। तो ये नियम है, इससे कम सदस्य होंगे तो वो कंपनी दिवाला में, उस कंपनी को बंद कर देना पड़ेगा, दिवाला में ले जाया जा सकता है। सामान्य रूप से कंपनी के सदस्यों, सदस्य ही कंपनी को दिवाला में ले जाते हैं। सामान्य रूप से सदस्य ही कहते हैं कि इसमें कम संचालक अभी काम करने लायक नहीं, इस कंपनी को बंद कर दो। सदस्य संख्या में कमी के बावजूद यदि कंपनी छः मास तक अपना धंधा चालू रखे तो इसकी जानकारी जिन सदस्यों को हो वो प्रत्येक सदस्य कंपनी को भविष्य के सभी दायित्व के लिए निजी जिम्मेदार और तौर, निजी तौर पर जिम्मेदार माना जाएगा। तो यहाँ पर कंपनी के सदस्य कम है तो कम सदस्य की वजह से छः महीने के अंदर बंद कर देने, फिर भी छः महीने तक आज मतलब सदस्यों ने संख्या आज से एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई और कंपनी के सात में से छः सदस्य है सार्वजनिक कंपनी में। अब एक व्यक्ति की मृत्यु के छह सदस्य, अब इसको कंपनी को बंद हो जाना चाहिए, पर फिर भी कंपनी चालू रहती है और चालू रहने के बाद कंपनी कोई भी नुकसान में जाती है तो उसका दायित्व चुकाने के लिए छह व्यक्ति निजी तौर पर जिम्मेदार होंगे। तब ये नहीं कह सकते कि हम तो छह थे, हम पूरे सदस्य नहीं थे, कंपनी को बंद कर दो, क्योंकि जब उनको कंपनी बंद करनी चाहिए तब उन्होंने की नहीं है। और सदस्य, ज़्यादातर सदस्यों के द्वारा ही ये मुद्दा देखकर उनको अपनी कंपनी को बंद कर देना चाहिए कि उनके कंपनी में सदस्यों की संख्या बहुत ही कम है। आगे, भारत में सार्वभौमत्व और अखंडता। कंपनी ने भारत में सार्वभौमत्व और अखंडता के हित विरुद्ध में कोई कार्य किया हो अथवा राज्य की सुरक्षा के विरुद्ध में कार्य किया हो तो विदेशी राज्य के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध के विपरीत कार्य किया हो तो ट्रिब्यूनल कंपनी को दिवाला ले जाने का आदेश कर सकती। यानी कंपनी ने अपने भारत के लिए, अपने देश के लिए कुछ गलत कार्य किया हो या अन्य विदेशी कंपनी के साथ मिलकर अपने देश का नुकसान किया हुआ हो, अपनी देश के हित को नुकसान पहुँचे, उसकी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुँचे, ऐसे कार्य किया हो। जैसे नियम है कि केमिकल वाला पानी यहाँ नहीं होना चाहिए, फिर भी कुछ अधिक मात्रा में ज़्यादा जिंक और ऐसी चीज़ें का उपयोग हो रहा हो जो खाने लायक नहीं हो, या कंपनी रहतानी विस्तार में हो, या कंपनी की स्थिति बहुत भयजनक और उसकी फैक्ट्री का बिल्डिंग जो हो ख़राब हो, ऐसी बहुत सारे कारण की वजह से क्या होगा कि वो देश के विरुद्ध में और अच्छी तरह से अखंडता मतलब आम जनता को नुकसान और देश की प्रतिष्ठा को नुकसान होगा, लोगों के व्यवसाय हित को नुकसान होगा, अन्य कंपनी, विदेशी कंपनी के साथ मिलकर खराब कार्य किया होगा, देश को नुकसान पहुँचे, देश की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुँचे, ऐसा कोई भी काम अगर कंपनी करेगी तो उसके लिए उस कंपनी को बंद करने का आदेश न्यायालय के द्वारा दिया जाएगा। योग्य और न्यायिक कारण। योग्य और न्यायिक कारणों के आधार पर कंपनी को दिवाला ले जाने के लिए अदालत के पास विशाल सत्ताएँ होती है। निम्नानुसार कारण के द्वारा, ट्रिब्यूनल के द्वारा कंपनी देश को सॉरी सॉरी कंपनी को दिवाला में ले जाया जा सकता है, आदेश दे सकते। एक, कंपनी में गति, गतिरोध के कारण कंपनी का प्रबंध करना असंबंध हो, असंभव हो। कंपनी के अंदर कंपनी का कार्य वर्तमान में एकदम धीमा हो, उसकी जो व्यवसाय के कार्य उपलब्ध उत्पादन क्षमता खराब हो, धीमी हो, तब उसका प्रबंध करना संभव ना हो। ऐसे समय कंपनी अपने मुख्य उद्देश्य किसी कारण से खो देती, उनका जो मुख्य उद्देश्य है वो पालन नहीं करती हो। कंपनी प्रतिवर्ष लगातार हानि कर रही है। कंपनी की रचना और समग्र व्यवहार कपट और छलमय हो। कंपनी कपट और छलमय का काम करती है, जो मैंने अभी बताया कि कंपनी जहरीली गैस छोड़ रही है या अन्य लोगों को हित, लोगों को हितों को नुकसान हो रहा है। रचना, कंपनी की रचना और समग्र व्यवहार कपट या छलमय हेतु द्वारा हुआ हो, तब कंपनी की रचना और लोगों को चीट करने के लिए हुआ हो, उस कंपनी को बंद करने का आदेश दे सकती है। कंपनी में लघुमती सदस्य प्रति जुल्म हुआ हो, कंपनी के अंदर जो सदस्य है, काम करने वाले एम्प्लॉय, उनके साथ जुल्म हुआ हो, ऐसे कारणों की वजह से कंपनी को बंद करने का आदेश दिया जा सकता है। अब स्वैच्छिक विसर्जन, कंपनी तथा उसके लेनदार या सदस्य अदालत में जाने के अलावा स्वैच्छिक रूप से कंपनी को दिवाला में ले जाने के लिए निश्चित निश्चय कर सकते हैं। स्वैच्छिक दिवाला में ले जाने के लिए कंपनी और उसके लेनदार तथा कंपनी और उनके सदस्य आपस में एक दूसरे के हक निश्चित कर सकते हैं। तो यहाँ पर स्वैच्छिक विसर्जन का मतलब ये हुआ, एक मिनट, हाँ, स्वैच्छिक विसर्जन में अर्थ ही है उसके सदस्यों के द्वारा समापन, मतलब ये ये सदस्यों स्वैच्छिक विसर्जन में अर्थ है और दो पॉइंट दो कैंसल है सदस्यों के द्वारा, दो पॉइंट दो तो ये सदस्यों के द्वारा है ना कंपनी। विसर्जन के संयोग तो है, तो विसर्जन के संयोग तक हम देखेंगे, दो पॉइंट तीन कैंसल है, अर्थ हाँ ये है स्वैच्छिक विसर्जन संयोग है, उसके बाद ठीक है, आगे देखते हैं। तो यहाँ पर हुआ ये मुद्दा कि कंपनी या उनके लेनदार या सदस्य, तो लेनदार मतलब जिन्होंने कंपनी को उधार पैसा दिया है उसे क्या कहते हैं? लेनदार, कि इन लोगों ने अपने पैसे कंपनी के अंदर लगाए हैं वो लेनदार, या सदस्य अदालत में जाने के अलावा स्वैच्छिक अदालत में जाए बिना ही स्वैच्छिक रूप से कंपनी आपस में मीटिंग करके निश्चय कर लेती कि हमें अपनी कंपनी को बंद कर देना है। तो उसके लिए क्या होगा, कंपनी और उनके लेनदार तथा कंपनी और उनके सदस्य आपस में एक दूसरे को मिलकर उनको एक हक निश्चित करते हैं पहले से ही कि भाई हम लोगों को ये हक है कि हम अपनी कंपनी को बंद करने का आदेश खुद ही दे दे, अदालत के पास जाने की ज़रूरत नहीं। अर्थ, कंपनी के सदस्य और लेनदार अदालत के हस्तक्षेप के बिना अपने आप को दिवालिया में ले जाए और उसकी प्रक्रिया को स्वैच्छिक विसर्जन, दिवाला या समापन, स्वयं ही अपनी कंपनी को बंद करने का निश्चय कर ले, उसे कहते हैं स्वैच्छिक। पर कौन कौन? कंपनी के सदस्य और लेनदार, दोनों शब्द खास आना चाहिए। सदस्य स्वयं नहीं सोच सकते हमें बंद कर देना, क्यों? क्योंकि वो बंद कर देगी तो लेनदार को ही नुकसान होगा ना, क्योंकि इन लोगों ने पैसा लगाया तो इन लोगों के साथ मिलकर निर्णय लेगी और मीटिंग करेगी कंपनी, और फिर लेनदार कहेंगे हाँ आप लोग अपनी कंपनी खर्चे में जा रही है, अब और कंपनी चलाओगे तो हमारा पूरा पैसा अब आएगा नहीं। इसलिए कंपनी सोचती है कि अब लेनदार भी उनको अनुमति देते हैं और व्यवसाय बंद करने का आदेश भी देते हैं। तो समापन, स्वैच्छिक समापन के भी तीन संयोग है, कंपनी की मुद्दत, घटना और विशेष ठहराव क्या है। तो कंपनी के नियमन पत्र में कंपनी की स्थापना निश्चित मुद्दत के लिए की गई है। तो कुछ कंपनी ऐसी होती है कि जिसकी स्थापना निश्चित मुद्दत पाँच वर्ष, चार वर्ष, तीन वर्ष ऐसे पहले से ही पहले से ही निश्चित कर लेती है कि हम अपनी कंपनी को चार वर्ष के लिए ही शुरू रखेंगे, पाँच वर्ष के लिए ही शुरू रखेंगे ऐसे। तो ऐसे बताए हो तब वह मुद्दत पूरी हो जाए तो आपस में सदस्य सब मिलकर कंपनी को बंद करने का निर्णय ले लेती है, सामान्य ठहराव पारित करेगी, कंपनी का समापन और दिवाला में ले जाएगी। घटना या बनाव, अमुक घटना और बनाव पर कंपनी का विसर्जन किया जाएगा, ऐसा कंपनी नियमन पत्र में पहले से लिख देती कि अगर ऐसी घटना घटेगी तो हम कंपनी बंद कर देंगे। तो वो बनाव या घटना अगर घटती है तो सामान्य सभा बुलाती है, सब में आपस में चर्चा करती है, प्रस्ताव पारित करती है और उस व्यवसाय को बंद कर देती है। विशेष ठहराव, कंपनी की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हो और लेनदारों को रकम चुकाने में सक्षम हो तो भी सामान्य सभा में विशेष ठहराव पारित करके कंपनी समापन में ले जाया जा। कंपनी की स्थिति आज खराब हो तो ही कंपनी बंद करना जरूरी नहीं है। कंपनी की स्थिति अच्छी है लेकिन फिर भी सभी सदस्य आपस में सोचे कि हमें अब व्यवसाय चलाना नहीं है, कंपनी बंद कर देनी है, तो लेनदारों को बुलाया जाता है, उनको रकम चुकाने के लिए सक्षम ऐसी स्थिति दर्शाई जाती है, विशेष ठहराव पारित किया जाएगा, सबकी अनुमति ली जाएगी और कंपनी को बंद कर दिया जाएगा। आगे, सदस्यों द्वारा स्वैच्छिक विसर्जन, ये था स्वैच्छिक विसर्जन में जिसमें सब आ गया। अब सदस्यों के द्वारा किस तरह से कंपनी की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हो और सदस्य स्वेच्छापूर्वक कंपनी के लेनदारों को बताए बिना कंपनी को समापन में ले जाए, ऐसा ठहराव करे, तब सदस्यों के द्वारा, देखो यहाँ पर कौन है, स्वैच्छिक विसर्जन में लेनदार सदस्य दोनों है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ सदस्यों के द्वारा, तो यहाँ पर सदस्य शब्द आया मतलब लेनदारों की अनुमति ली जाती नहीं है, लेनदारों को बताए बिना ही सभी सदस्य ही यानी संचालक ही आपस में निर्णय ले ले, कंपनी को बंद कर देना, उसे कहते हैं सदस्यों के द्वारा स्वैच्छिक विसर्जन। सिर्फ स्वैच्छिक विसर्जन में सदस्य और लेनदार दोनों की अनुमति है, सदस्यों के द्वारा विसर्जन में सिर्फ सदस्यों की अनुमति है, बराबर। उसकी ये समापन की विधि का मुद्दा ये कैंसिल है। अब यहाँ पर लेनदारों के द्वारा विसर्जन, इसमें कौन आएगा? अब देखो स्वैच्छिक में सदस्य लेनदार दोनों है, सदस्यों में सिर्फ सदस्य है, तो इसमें कौन आएगा? सिर्फ लेनदार। तो कंपनी अपने दायित्व चुकाने की स्थिति नहीं, लेनदार कब बोलेंगे कंपनी को बंद कर दो, उनको तो काम नहीं करना है, उनको तो पैसे देने हैं। सदस्यों को तो व्यवसाय में काम करना है, पर सदस्यों को आपस में मिल नहीं, अच्छे व्यवहार नहीं हो रहे, आपस में कुछ सभी के संबंध उपस्थित अच्छे नहीं हो रहे, या कुछ भी कारण ऐसा होगा, उनको लगेगा कि चलो व्यवसाय बंद कर देना है, वो बंद कर देंगे। लेकिन लेनदारों को काम नहीं करना है, फिर वो क्यों बंद करवाएँगे? एक ही कारण होगा कि उनको ऐसा लगेगा कि कंपनी अब हमें हमारे पैसे चुकाने के लिए समर्थ नहीं है, कंपनी लगातार नुकसान में जा रही है, दिवालिया है, कंपनी के पास पूरी संपत्ति नहीं है, और अगर कंपनी को चालू रहने दिया तो हमारे बचे कुचे पैसे वो भी हमें वापस मिलेंगे नहीं। तो जब कंपनी दायित्व चुकाने में असमर्थ हो, तब दिवालिया की परिस्थिति में ले जाने के लिए संचालकों के द्वारा शोधन क्षमता की घोषणा नहीं की जाए, तब जब संचालक खुद ही अपनी घोषणा नहीं करेंगे कि हमारे पास कंपनी को पैसे लौटाने की क्षमता नहीं है, तब लेनदार खुद ही कंपनी को दिवाला में ले जाने का निश्चय कर लेते हैं और लेनदार के द्वारा स्वैच्छिक विसर्जन भी किया जाता है। जब संचालक ये निर्णय नहीं लेती है तब लेनदार निर्णय लेते हैं कि कंपनी की स्थिति अच्छी नहीं है, फिर भी संचालक निर्णय नहीं ले पा रहे, तो लेनदार स्वयं कहते हैं कि इस कंपनी को अब बंद कर देना चाहिए। बराबर है। यहाँ पर ये ये मुद्दा कैंसिल है, बहुत छोटा लेसन था, बराबर। ये एक पेज और ये आधा, इतना ही लेसन था आपका, ये लेसन हो गया पूरा सातवां।